गुड इवनिंग दोस्तों, आप सभी को अग्रिम हार्दिक शुभकामनाएं, मंगल कामनाओं के साथ हम लोग स्टार्ट करते हैं। आप लोगों ने बहुत धैर्य से, बहुत ही शानदार धैर्य का परिचय दिया आप लोगों ने, और आप जिस उद्देश्य के लिए आज इस चैनल को देख रहे हैं, mission को साथ जुड़े हुए हैं, उसमें आपका ऑब्जेक्ट है और mission सतत अपने कार्य को कर रहा है। हम लोग अर्थशास्त्र से संबंधित जो REET के सिलेबस के अकॉर्डिंग है उन बिंदुओं के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर हम लोग चर्चा करेंगे, जिससे नमस्कार दोस्तों, नमस्कार नमस्कार। तो हम लोग अब स्टार्ट करेंगे, उन प्रश्नों पर हम लोग चर्चा करना शुरू करेंगे। मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा क्योंकि आपका बहुत ही वैल्यूएबल टाइम है, बहुत ही प्रीसियस टाइम है, बहुत ही कीमती समय है। इस कीमती समय का हम उपयोग करेंगे बहुत शानदार ढंग से। सबसे पहले हम लोग बात करें दोस्तों बैंकिंग और बीमा प्रणाली, सहकारिता, इन्हीं प्रश्नों पर हम लोग चर्चा करते जाएंगे। देखिए दोस्तों, नंबर वन, पहला प्रश्न है, भारत में भारत में वर्तमान मौद्रिक व्यवस्था का, देखो दोस्तों, वर्तमान मौद्रिक व्यवस्था का प्रबंधन करता है। तो आप लोग देखिए, भारत सरकार का वित्त मंत्रालय नहीं करता है, भारतीय स्टेट बैंक ये भी नहीं करता है। इसका मतलब इस प्रश्न का उत्तर है भारतीय रिजर्व बैंक, क्योंकि हमारा जो भी वित्त का प्रबंधन है वो भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किया जाता है। विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में, चाहे वो SSC का एग्जाम हो, जहां जहां सिलेबस में टॉपिक्स है वहां ये प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। ये ज्यादातर क्वेश्चन वही होंगे जो पिछली प्रतियोगी परीक्षाओं में, बैंक, SSC, विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में जहां जहां टॉपिक्स है वहां वहां क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। वेरी गुड, बहुत सारे विद्यार्थियों ने इसका जवाब दिया आरबीआई, इसका उत्तर आरबीआई है। शानदार बेटा, बहुत अच्छी बात है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न देखिए, किस संस्था को नोट निर्गमन का वैधानिक अधिकार प्राप्त है? वैधानिक अधिकार प्राप्त है, जो भारत में आराम से नोट छाप सकता है, नोटों को जारी कर सकता है। यह भी आप सभी को पता होगा दोस्तों। इसका उत्तर है केंद्रीय बैंक। किसी भी देश में केंद्रीय बैंक को अधिकार प्राप्त होता है कि वो नोट निर्गमन करे। तो हमारे भारत में केंद्रीय बैंक को हम किस नाम से जानते हैं? सवाल भी स्कूल लेक्चर एग्जामिनेशन में 2016 में 2015 में जो एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था दोस्तों कि निम्नलिखित में से भारत का केंद्रीय बैंक है, तो भारत के केंद्रीय बैंक को जब पूछा जाए तो वो क्या होगा? RBI, reserve bank of India. तो किस संस्था को नोट निर्गमन का वैधानिक एकाधिकार है? केंद्रीय बैंक इसका उत्तर है दोस्तों। नेक्स्ट है साख विस्तार पर। अगला प्रश्न है, साख विस्तार पर रोक लगाई जा सकती है। साख विस्तार का मतलब है ऋणों पर। साख विस्तार का मतलब है ऋणों पर किसके द्वारा रोक लगाई जा सकती है। अब इसमें देखेंगे दोस्तों, बैंक दर में वृद्धि करके। अब देखो बैंक दर में यदि वृद्धि की जाती है तो बैंक दर क्या होती है? बैंक दर क्या होती है? जिस दर पर आरबीआई व्यापारिक बैंकों को उधार देता है उसे बैंक दर कहते हैं। अब यदि बैंक दर बढ़ेगी तो व्यापारिक बैंक आरबीआई से पैसा कम लेंगे। जब व्यापारिक बैंक आरबीआई से पैसा कम लेंगे तो निश्चित रूप से ऋणों की मात्रा घट जाएगी, क्योंकि ज्यादा ब्याज दर पर लोग उधार कम लेते हैं। नकद कोषानुपात में कमी, वैधानिक तरलता अनुपात घटाकर, रेपो दर घटाकर, तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ए, बैंक दर में वृद्धि करके ऋणों की मात्रा को रोकता है आरबीआई। यदि इन सब में कमी करते हैं तो साख का विस्तार होता है, लेकिन सवाल पूछा गया है साख विस्तार को कैसे रोका जाए। साख का विस्तार हो तो तीनों चीजें साख का विस्तार करेंगी और इसमें वृद्धि की बात करेंगे तो इस साख पर रोक लगाएगी। यदि प्रश्न इन सब में वृद्धि कर दी जाए तो भी साख विस्तार पर रोक लगाई जाएगी। तो आप समझ लीजिए दोस्तों, बैंक दर में वृद्धि रोक लगाएगी, इन सब में भी वृद्धि कर दें तो रोक लगाएगी, और इन सब में यदि कमी कर दी जाए तो वो साख का विस्तार करती है। ये बात ध्यान रखिएगा, किसी के संदर्भ में भी पूछा जा सकता है, तो हमें देखना है कि कमी और वृद्धि में हमारा आंसर क्या होगा। अगला प्रश्न, वह दर जिस पर व्यापारिक बैंक अल्पकाल, ध्यान दो दोस्तों, अब बात हो रही है अल्पकाल, वह दर जिस पर व्यापारिक बैंक अल्पकाल के लिए किसको देते हैं? केंद्रीय बैंक को उधार देते हैं, उसे क्या कहा जाता है? अल्पकाल के लिए व्यापारिक बैंक दे रहे केंद्रीय बैंक को। <coughs> पहले हमने पढ़ा था केंद्रीय बैंक दे रहा था व्यापारिक बैंकों को, यहां पर व्यापारिक बैंक किसको दे रहा है? केंद्रीय बैंक को। किसके लिए? अल्पकाल के लिए। तो इसका उत्तर होगा दोस्तों रिवर्स रेपो दर, क्योंकि अभी रिवर्स हो गया। यदि आरबीआई अल्पकाल के लिए व्यापारिक बैंकों को दे, अल्पकाल के लिए व्यापारिक बैंकों को दे केंद्रीय बैंक, तो उसे रेपो दर कहते हैं। दीर्घकाल के लिए दे आरबीआई तो उसे बैंक दर कहते हैं। तो ये इसका उत्तर होगा रिवर्स रेपो दर। इस प्रश्न का उत्तर ध्यान से देखिए, खूब सारी प्रतियोगी परीक्षाओं में, सेकंड ग्रेड के एग्जामिनेशन में, अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में, जहां जहां बैंकिंग का टॉपिक है, जहां जहां चीजें हैं, उसमें ये सवाल पूछा गया है। अगला प्रश्न, केंद्रीय बैंक निर्धारित करता है। देखो दोस्तों बहुत ही बेहतरीन सवाल है। केंद्रीय बैंक निर्धारित करता है, किसको निर्धारित करता है केंद्रीय बैंक? केंद्रीय बैंक निर्धारित करता है। चलो दोस्तों स्पीड से चलते हैं। केंद्रीय बैंक निर्धारित करता है, राजकोषीय नीति को नहीं करता, वाणिज्य नीति को नहीं करता, बजट नीति को नहीं करता, वो मौद्रिक नीति को निर्धारित करता है। किसको निर्धारित करता है? मौद्रिक नीति को। और ये बाकी चीजों को कौन करती है? राजकोषीय नीति। इनका निर्धारण कौन करता है? राजकोषीय नीति। और केंद्रीय बैंक मौद्रिक नीति। अगला सवाल, हमारे देश में वर्तमान में नोट निर्गमन किस सिद्धांत के आधार पर किया जा रहा है? हमारे देश में नोट निर्गमन किस सिद्धांत के आधार पर किया जा रहा है? नोट निर्गमन किस सिद्धांत के आधार पर किया जा रहा है? देखो दोस्तों अलग-अलग प्रणाली है। हमारे देश में नोट निर्गमन का कार्य, बेटा क्या है कि हर जगह जल्दबाजी नहीं, हम जो तथ्यात्मक प्रश्न होंगे उनमें हम लोग जल्दी कर लेंगे, लेकिन जो प्रश्न कॉन्सेप्चुअल है उन्हें आपको समझना होगा, वहां पर कोई भी सिचुएशन में सवाल हो सकता है। तो हमारे देश में नोट निर्गमन के सिद्धांत पर न्यूनतम कोष प्रणाली, अभी अलग अलग है, आनुपातिक कोष प्रणाली, स्वर्ण कोष प्रणाली, अध्यादेश प्रणाली। तो उत्तर होगा न्यूनतम कोष, यानी आरबीआई यदि अपने न्यूनतम कोष में 200 करोड़ रुपए मूल्य के बराबर स्वर्ण और विदेशी मुद्रा रखता है तो निश्चित रूप से आरबीआई कितने भी नोटों का निर्गमन कर सकता है। यदि हमारे देश में नोट नोटबंदी का जो प्रोग्राम था वो सफल रहा तो वो न्यूनतम कोष प्रणाली के कारण ही संभव हुआ। यदि न्यूनतम कोष प्रणाली नहीं होता तो इतने बड़े लोकतंत्र में कभी भी नोटबंदी सफल नहीं हो सकती थी। तो यहां पर न्यूनतम कोष प्रणाली अपनाता है भारत में, न्यूनतम कोष प्रणाली। यह भी competitive exams में खूब बार सवाल पूछा गया है। आगे देखिए दोस्तों, अगला सवाल, मांग जमा किसे कहा जाता है? मांग जमा, मांग जमा किसे कहा जाता है? व्यक्ति के पास नकद मुद्रा की मात्रा। मांग जमा का मतलब है बैंक जिस राशि को हमें मांगने पर लौटा देता है उसे मांग जमा कहता है। और चालू खाता और बचत खाते की जो राशि होती है उसे मांग जमा कहा जाता है। दोस्तों, चालू खाते और बचत खाते में जो बैंकों में राशि होती है उसे डिमांड डिपॉजिट या मांग जमा कहा जाता है। डिमांड डिपॉजिट, मांग जमा। सी नहीं है इसका उत्तर, इसका उत्तर है दोस्तों बी, बैंकों में चालू और बचत खाते की मुद्रा की मात्रा को ही मांग जमा कहते हैं। बहुत सारे विद्यार्थियों ने इसका उत्तर गलत दिया है, प्लीज आप अपने उत्तर को सही करें कारण सहित। कैसे करेंगे? कारण सहित उस उत्तर को ठीक कर लें दोस्तों। अगला सवाल, अब देखिए काल जमा, इसको अंग्रेजी में बोलते हैं टाइम डिपॉजिट। क्या कहते हैं? काल जमा या टाइम डिपॉजिट। टाइम डिपॉजिट। और टाइम डिपॉजिट किसे कहा जाता है? ऑप्शंस को बढ़िया से देखिए दोस्तों। काल जमा, देखिए दोस्तों, बैंकों के की जो अवधि जमा होती है, इसमें रिपीट हो गया दोस्तों ऑप्शन। बैंकों की अवधि जो जमा होती है उसे, जैसे हमारे फिक्स डिपॉजिट्स होते हैं, एफडीआर्स होते हैं, उसे काल जमा कहा जाता है। एफडीआर जो होते हैं, बैंकों की जो अवधि जमाएं हैं उसे हम लोग काल जमा कहते हैं, अवधि जमाएं। हमारे देश में मुद्रा की मात्रा का नियमन व नियंत्रण किसके द्वारा किया जाता है? समझिए दोस्तों, मुद्रा की मात्रा का नियमन और नियंत्रण केंद्रीय बैंक, केंद्र सरकार नहीं करती, व्यापारिक बैंक भी नहीं करते, वित्त मंत्रालय भी नहीं करता, तो भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा भारत में मुद्रा की मात्रा का नियमन और नियंत्रण आरबीआई द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? आरबीआई के द्वारा किया जाता है दोस्तों। रिजर्व बैंक ने संकीर्ण मुद्रा किसे माना है? रिजर्व बैंक ने संकीर्ण मुद्रा, देखो दोस्तों, धातु के सिक्के व नोट, धातु के सिक्के व नोट, धातु के सिक्के, नोट और बैंकों की मांग जमाओं को संकीर्ण मुद्रा किसे कहेंगे दोस्तों? धातु के सिक्के व नोट, इसे हम लोग संकीर्ण मुद्रा कहेंगे। भारत का केंद्रीय बैंक इनमें से कौन सा है? यह सवाल आया दोस्तों competitive exams में। भारत का केंद्रीय बैंक भारतीय रिजर्व बैंक। भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई।
केंद्रीय बैंक की स्थापना की आवश्यकता के कारणों में क्या सम्मिलित नहीं है? केंद्रीय बैंक की स्थापना की आवश्यकता के कारणों में क्या सम्मिलित नहीं है? मतलब केंद्रीय बैंक की स्थापना क्यों हुई? क्या है दोस्तों? केंद्रीय बैंक की स्थापना क्यों हुई? केंद्रीय बैंक की स्थापना क्यों हुई? नोट निर्गमन का कार्य सुचारू चले, इसके लिए हुई। बैंकिंग व्यवस्था का विकास और नियंत्रण हो, हुई, ये इसके लिए भी हुआ है। व्यक्तिगत ऋण देना आरबीआई का काम नहीं है दोस्तों, ये व्यापारिक बैंकों का काम है। व्यक्तिगत ऋण देना, क्या किसी व्यक्ति का आरबीआई में अकाउंट है? नहीं है। हमारे आरबीआई में अकाउंट है? नहीं है। हमारे व्यापारिक बैंकों के अकाउंट है, लेकिन बैंकों के अकाउंट आरबीआई में है, चाहे वो एसबीआई हो, पीएनबी हो, केनरा बैंक हो, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया हो, ये कोई से भी बैंक हो, इन बैंकों के अकाउंट आरबीआई में है। तो उत्तर होगा व्यक्तिगत ऋण देना। अगला सवाल, केंद्रीय बैंक का वह कार्य जो व्यापारिक बैंक, केंद्रीय बैंक का वह कार्य जो व्यापारिक बैंक नहीं कर सकते, ऐसा कौन सा काम है केंद्रीय बैंक का जो व्यापारिक बैंक नहीं कर सकते? देखिए ऑप्शंस को, नोट निर्गमन व्यापारिक बैंक नहीं कर सकते। देखो साख को नियंत्रित कर सकता है व्यापारिक बैंक, आंकड़ों व सूचनाओं का प्रकाशन भी कर सकता है और ऋण देने का कार्य भी कर सकता है, लेकिन नोट निर्गमन का कार्य व्यापारिक बैंक नहीं कर सकते हैं। नोट निर्गमन का तो एकाधिकार केवल रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को ही है। नोट निर्गमन का एकाधिकार तो केवल रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को ही है। आप अपने दिमाग में इस आंसर को सही बिठाएं दोस्तों, शानदार ढंग से। बी आंसर नहीं है, कुछ विद्यार्थियों ने इसका आंसर बी दिया है, वे बिल्कुल गलत। ए नोट निर्गमन करना। अगला सवाल, एक रुपए का नोट किसके द्वारा जारी किया जाता है?
दोस्तों, एक रुपए का नोट एवं सभी सिक्के रिजर्व बैंक द्वारा, वित्त मंत्री द्वारा, वित्त मंत्रालय द्वारा, जिसे हम लोग भारत सरकार या केंद्र सरकार भी कह सकते हैं, वित्त मंत्रालय द्वारा एक रुपए का नोट एवं सभी सिक्के जारी किए जाते हैं, परंतु एक रुपए के नोट एवं सभी सिक्कों को प्रचलन में लाने का कार्य आरबीआई द्वारा ही किया जाता है। प्रचलन में कौन लाता है इन्हें? जैसे सवाल ये पूछा जाए कि एक रुपए का नोट एवं सभी सिक्कों को प्रचलन में किसके द्वारा लाया जाता है, तो आपका उत्तर होगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय रिजर्व बैंक। कौन सा उत्तर होगा? भारतीय रिजर्व बैंक। बाकी एक रुपए का नोट किसके द्वारा जारी किया जाता है? वित्त मंत्रालय द्वारा जारी किया जाता है। दोस्तों, विश्व में किस बैंक को केंद्रीय बैंकों की जननी माना जाता है या कहा जाता है? विश्व में किस बैंक को केंद्रीय बैंकों की जननी माना जाता है?
रैपिड फायर चलो बच्चों कमेंट रैपिड फायर चलो थोड़ा सा।
विश्व बैंक में किस बैंक को केंद्रीय बैंक की जननी? Bank of England. केंद्रीय बैंक के कार्यों में इनमें से कौन सम्मिलित नहीं है? केंद्रीय बैंक के कार्यों में इनमें से कौन सा शामिल नहीं है? पत्र मुद्रा का निर्गमन, सरकार का एजेंट व सलाहकार, विदेशी विनिमय कोषों का संरक्षण, जनता को ऋण प्रदान करना, ये सम्मिलित नहीं है। केंद्रीय बैंक के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन गलत है? केंद्रीय बैंक के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन गलत है? ये सरकार के लाभ के लिए कार्य करता है, ये बिल्कुल गलत बात है। सरकार के लाभ के लिए काम नहीं करता, क्योंकि ये काम करता है वाणिज्य बैंकों के नकद कोषों का संरक्षक है, समाशोधन, निपटारा और संस्था स्थानांतरण का कार्य करता है, ये आर्थिक विकास में सहायक की भूमिका निभाता है। इसका आंसर है दोस्तों ए। अगला सवाल, साख नियंत्रण की खुले बाजार की क्रिया के अंतर्गत रिजर्व बैंक क्या करता है? साख नियंत्रण में खुले बाजार की क्रिया के अंतर्गत रिजर्व बैंक क्या करता है? सरकारी प्रतिभूतियों को खरीदने और बेचने का कार्य किया जाता है। खुले बाजार की क्रियाओं में प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय किया जाता है। इसका आंसर एक गलत दे रहे हैं आप लोग, बी आंसर है। इसका आंसर है दोस्तों बी। वह दर जिस पर केंद्रीय बैंक व्यापारिक बैंकों को दीर्घकाल के लिए उधार देता है, दीर्घकाल के लिए उधार देता है, उसे क्या कहते हैं? बैंक दर। यदि देश के केंद्रीय बैंक के द्वारा तरल कोषानुपात में कमी कर दी जाए तो इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? इस प्रश्न का उत्तर दीजिए दोस्तों कि यदि तरल कोषानुपात में कमी कर दी जाए, एसएलआर में कमी कर दी जाए, यदि तरल कोषानुपात में कमी होगी तो इसका आंसर क्या होगा? व्यापारिक बैंक अधिक ऋण दे सकेंगे। मैंने कहा था SLR, CRR, repo, reverse repo, यदि इन सब में कमी कर दी जाए तो व्यापारिक बैंक पहले से ज्यादा ऋण दे सकेंगे। इसका आंसर है डी। इसका आंसर क्या होगा? डी। नेक्स्ट, एसबीआई के सहयोगी बैंक है, एसबीआई के सहयोगी बैंक है, बताइए इसका आंसर। एसबीआई के सहयोगी बैंक 21 के आंसर्स बताएं दोस्तों। देखो एसबीआई के पहले सहयोगी बैंक थे 7, फिर उनकी संख्या घटो घटकर हो गई 5। अब उन सबको हटा करके घटा करके वर्तमान में कोई भी सहयोगी बैंक नहीं है एसबीआई का। प्रेजेंट में एसबीआई का कोई भी सहयोगी बैंक नहीं है, क्योंकि सभी सहयोगी बैंकों का विलय एसबीआई में कर दिया गया है।
अलग अलग bank of Saurashtra, state bank of Saurashtra का विलय किया गया, स्टेट बैंक ऑफ इंदौर का विलय किया गया और अभी लेटेस्ट पांच बैंकों का विलय भी कर दिया गया, तो सातों सहायक बैंकों का विलय एसबीआई में कर दिया गया, तो वर्तमान में कोई नहीं है। अगला सवाल देखिए दोस्तों, निर्यात आयात बैंक का प्रमुख कार्य है निर्यात आयात के लिए धन की व्यवस्था करना, निर्यातों और आयातों के लिए धन का प्रबंधन करना, निर्यातों और आयातों के लिए क्या करना, धन का प्रबंधन करना। बैंकों के राष्ट्रीयकरण एवं एकीकरण के पश्चात अब जिन बैंकों की संख्या कम रह गई है वह है। बैंकों के राष्ट्रीयकरण एवं एकीकरण के पश्चात अब जिन बैंकों की संख्या कम रह गई है वह है। 23 का आंसर बताएं दोस्तों जल्दी से, इसका आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 23, इसका आंसर है दोस्तों गैर अनुसूचित बैंक, इनकी संख्या लगातार घट रही है और अनुसूचित बैंकों की संख्या लगातार बढ़ रही है। अनुसूचित बैंक लगातार बढ़ रहे हैं, गैर अनुसूचित बैंक लगातार घट रहे हैं। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का शुभारंभ कब हुआ? क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का शुभारंभ अक्टूबर 1975। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का शुभारंभ अक्टूबर 1975। जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर में, इसका उत्तर तो ये हो गया दोस्तों, लेकिन जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर में चौदह उन बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ जिनकी जमा पूंजी 50-50 करोड़ रुपए या इससे अधिक थी। अप्रैल 1980 में छह उन बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया जिनकी जमा पूंजी 200-200 करोड़ रुपए अथवा इससे अधिक थी। जनवरी उन्नीस सौ उनचास में आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया।
आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया जनवरी उन्नीस सौ उनचास में। तो दोस्तों हम इन प्रश्नों के ऑप्शंस को भी थोड़ा सा देखें, ज्यादा जल्दबाजी से लर्निंग नहीं है। एक ही प्रश्न चार बातें कह रहा है तो चार चीजें समझिए दोस्तों। चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर में। अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी में छह उन बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया जिनकी जमा पूंजी 200-200 करोड़ रुपए थी। जनवरी उन्नीस सौ उनचास में आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया। <laughs> वर्तमान में रिवर्स रेपो दर, अब आप देखेंगे दोस्तों बैंक रेट और एमएसएफआर, प्रेजेंट में बैंक दर और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट 4.25 प्रतिशत और रिवर्स रेपो दर 3.35 प्रतिशत और रेपो रेट 4 प्रतिशत और एसएलआर एसएलआर 18 प्रतिशत और सीआरआर 3 प्रतिशत। ये सभी मौद्रिक नीति के उपकरण हैं और इनकी करंट की रेट्स हैं, करंट रेट्स हैं। काफी बच्चों ने इसका जवाब सही दिया, लेकिन कुछ बच्चों ने इसका जवाब गलत दिया। ये सारे के सारे यूजेबल है। Bank rate, marginal standing facility rate, reverse repo rate, SLR, CRR, cash reserve ratio, नकद आरक्षण अनुपात। आर्थिक संवृद्धि संबंधित है मात्रात्मक परिवर्तन से दोस्तों। आर्थिक संवृद्धि संबंधित है मात्रात्मक परिवर्तन। यदि किसी देश की प्रति व्यक्ति आय या राष्ट्रीय आय बढ़ती है, जैसे पहले मान लीजिए दस हजार थी, ग्यारह हजार, बारह हजार, तेरह हजार, तो ये मात्राओं में व्यक्त किया जा सकता है। इन्हें इन्हें किसमें व्यक्त किया जा सकता है? मात्राओं में व्यक्त किया जा सकता है। तो ये मात्रात्मक परिवर्तन से है। आर्थिक संवृद्धि के आर्थिक चर हैं। देखिए दोस्तों, आर्थिक संवृद्धि का इनमें कोई भी आर्थिक चर नहीं है, क्योंकि ये सभी गैर आर्थिक चर हैं। गैर आर्थिक चर।
आर्थिक चर हैं बीमा, बीमा, बैंकिंग, पर्यटन, उद्योग, संचार, परिवहन, ये सब आर्थिक होंगे। शिक्षा, स्वास्थ्य, पेयजल, आवास, ये सब सामाजिक या गैर आर्थिक चरों में शामिल है। तो आर्थिक समृद्धि के आर्थिक चर इनमें से कोई नहीं। अब देखिए दोस्तों, आर्थिक विकास, आर्थिक विकास व्यक्तिनिष्ठ अवधारणा है दोस्तों, जबकि आर्थिक जो वृद्धि है वो वस्तुनिष्ठ है। आर्थिक वृद्धि जो है वो वस्तुनिष्ठ है, जबकि आर्थिक विकास व्यक्तिनिष्ठ है, क्योंकि विकास इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करती है, इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करती है आर्थिक विकास। आर्थिक विकास संबंधित है, आर्थिक विकास संबंधित है दोनों से है, मात्रात्मक और गुणात्मक परिवर्तन, क्योंकि economic development is equals to economic growth plus गुणात्मक परिवर्तन, गुणात्मक परिवर्तन। इकोनॉमिक ग्रोथ क्या है? मात्रात्मक, और गुणात्मक परिवर्तन का मतलब किसी भी देश के आधारभूत ढांचे में सुधार, शिक्षा, स्वास्थ्य, पेयजल, आवास, सड़क, परिवहन, बीमा, बैंकिंग, पर्यटन, इन सब में सुधार करना गुणात्मक परिवर्तन है। तो इसका संबंध दोनों से है दोस्तों। आर्थिक समृद्धि का संबंध किससे है? आर्थिक समृद्धि का संबंध किससे है? देखिए दोस्तों, आर्थिक समृद्धि का संबंध विकसित देशों से है। दोस्तों, विकसित देशों में केवल आय वृद्धि की बात की जाती है, जबकि विकासशील देशों का संबंध है आर्थिक विकास से। विकासशील देशों में विकास की गति उस स्तर पर नहीं है, क्योंकि विकसित देशों का मतलब है वहां विकास हो चुका है, विकास की स्थिति बन चुकी है, इसलिए वहां प्रति व्यक्ति आय या राष्ट्रीय आय में वृद्धि की बात होती है तो आर्थिक समृद्धि का संबंध विकसित देशों से है। ये बहुत ही शानदार कोटेशन है दोस्तों। आर्थिक विकास गरीबी के विरुद्ध एक लड़ाई है, चाहे वह गरीबी किसी भी रूप की हो। यह कथन किसका है? इसका मतलब बताएंगे। देखो इसका मतलब समझिए दोस्तों, आर्थिक विकास गरीबी के विरुद्ध, तो मैं गरीबी की जगह ही लिख देता हूं कमजोरी। आर्थिक विकास कमजोरी के विरुद्ध एक लड़ाई है। दोस्तों हम यदि पढ़ नहीं पाते, सुबह जल्दी उठ नहीं सकते, तो हमें जितनी भी कमजोरियां हैं उन्हें हम जान लें और उन कमजोरियों के विरुद्ध लड़ाई छेड़ दें, तो यही विकास है दोस्तों। आर्थिक विकास गरीबी के विरुद्ध क्या है? लड़ाई है। फिर वो लड़ाई चाहे किसी भी रूप में हो, यानी हमारी कमियों को यदि हम निकालना शुरू कर दें तो हम विकास की ओर जाएंगे। ये मैंने नहीं, महबूब उल हक, पाकिस्तान के जाने माने अर्थशास्त्री, नोबेल पुरस्कार विजेता महबूब उल हक ने ये बात कही दोस्तों, शानदार बात कही उन्होंने। आर्थिक विकास की माप के लिए निम्नलिखित में से कौन सी बेहतर, कौन सी बेहतर माप है? देखो दोस्तों, वैसे तो आर्थिक विकास का मापन करने के लिए राष्ट्रीय आय भी उपयुक्त है, लेकिन राष्ट्रीय और प्रति व्यक्ति आय जब दोनों ऑप्शन में हो तो आपका उत्तर होगा प्रति व्यक्ति आय। प्रति व्यक्ति आय सही मेजर करता है, आर्थिक विकास का मापन सही करती है प्रति व्यक्ति आय, सही मापन करता है दोस्तों प्रति व्यक्ति आय। प्रोफेसर अमर्त्य सेन के अनुसार आर्थिक विकास संबंधित है। अमर्त्य सेन के अनुसार आर्थिक विकास संबंधित है दोस्तों अधिकारिता व क्षमता दोनों का विस्तार। अधिकारिता एवं क्षमता का विस्तार। क्षमता के विस्तार का मतलब है, क्षमता का विस्तार क्या होता है?
क्षमता के विस्तार का मतलब है स्वतंत्रता, और स्वतंत्रता का मतलब है दोषों से मुक्ति। जब हम दोषों से मुक्त होंगे तो स्वतंत्र होंगे, और स्वतंत्र होंगे तो हमारी क्षमताओं को ज्यादा विकास कर सकेंगे, हमारी क्षमताओं को विकसित कर सकेंगे। जैसे मान लीजिए कहीं भी डरे डरे से बैठे हुए हैं कि कोई हमें देख ना ले, तो जब हमें ऐसा लगता है कि हमें कोई देख ना ले या हमें बात कोई सुन ना ले, इसका मतलब वी आर नॉट फ्री, हम स्वतंत्र नहीं है, तो हम हमारी क्षमताओं को विकसित नहीं कर सकते, क्योंकि कोई देख ना ले, कोई सुन ना ले, इसका मतलब हम ये बात किसी से छुपाना चाहते हैं। तो स्वतंत्रता का मतलब है दोषों से मुक्त होना, और दोषों से मुक्त होकर स्वतंत्र होकर हम हमारी क्षमताओं का अधिक विस्तार कर सकेंगे दोस्तों। और आप सभी लोग mission के साथ जुड़ करके अपनी क्षमताओं का विस्तार कर रहे हैं। ये H D I human development index कई प्रतियोगी परीक्षाओं में आया है। इसका न्यूनतम और अधिकतम मान शून्य से एक के बीच। यदि किसी भी देश में एचडीआई का मान शून्य है, इसका मतलब वहां के सभी लोग ना समझ है, उनमें कोई समझ नहीं है। किसी देश का एचडीआई एक है, मतलब वहां का मानव का विकास पूर्ण है। तो जीरो होने का मतलब पूर्णतः वहां का मानव अविकसित है, एक होने का मतलब वहां का मानव पूर्णतः विकसित है। और हमारा तो प्रोग्राम बीच में है, तो फिर ऐसी स्थिति में हम अर्ध विकसित हैं। हम भारतीय कैसे विकसित हैं? अर्ध विकसित। और हमारी तो रैंक भी कोई बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है। वैश्विक एचडीआई रिपोर्ट में भारत की रैंक कोई ज्यादा अच्छी नहीं है। अभी सवाल आएगा और आप लोग उसका उत्तर दे पाएंगे। ये प्रश्न आ गया दोस्तों, भारत में एचडीआई की दृष्टि से, एचडीआई की दृष्टि से भारत का स्थान अभी लेटेस्ट जो रिपोर्ट है 2020 की, भारत का स्थान है दोस्तों 131वां। भारत का कौन सा स्थान है? 131वां, 131 ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में। अब देखिए दोस्तों एक क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36। देखो अभी लेटेस्ट दोस्तों 1 अप्रैल 2019, 1 अप्रैल 2017, 1 अप्रैल 2020 में बैंकों के विलय की प्रक्रिया बहुत तेजी से चली। तो प्रश्न है निम्नलिखित में से बैंक ऑफ बड़ौदा बीओबी में तो देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से बैंक ऑफ बड़ौदा में किन बैंकों का विलय किया गया? देना ही देना, देना और विजया बैंक, इन दोनों बैंकों का विलय किया गया दोस्तों बैंक ऑफ बड़ौदा में। इन दोनों बैंकों का विलय कर दिया गया।
Yes sir.
हाँ। पता नहीं चल नहीं रहा बीच बीच में। निम्नलिखित में से असत्य कथन है।
नहीं, अभी नहीं होगा, अभी नहीं होगा, लॉक लॉक कर दिया।
निम्नलिखित में से असत्य कथन है। 1 अप्रैल 2019 को पंजाब नेशनल बैंक में ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक का विलय कर दिया गया। यह बिल्कुल सत्य कथन है। इसमें पूछा गया सत्य कथन। सारे ही विकल्प बहुत जानदार है दोस्तों, इन विकल्पों से आप बहुत सारे प्रश्न मिलने की संभावना है। 1 अप्रैल 2020 को केनरा बैंक में सिंडिकेट बैंक का विलय किया, यह भी सत्य है। 1 अप्रैल 2020 को इंडियन बैंक में इलाहाबाद बैंक का विलय, यह भी सत्य है। और 1 अप्रैल 2020 में यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में सिंडिकेट बैंक का विलय नहीं, आंध्रा और कॉरपोरेशन बैंक का विलय हुआ है दोस्तों। इसमें यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में सिंडिकेट बैंक का विलय नहीं हुआ, क्योंकि केनरा बैंक में हो चुका है ना, तो फिर यहां तो इसको पहचानने की जरूरत है ना आप लोगों को कि केनरा बैंक में सिंडिकेट मिल गया तो फिर सिंडिकेट यहां कटे से मिलेगा, दो दो बार कैसे मिलेगा? यानी यूनियन बैंक में जो विलय हुआ वो कॉरपोरेशन और आंध्रा बैंक का विलय हुआ। ये खूब सारे बैंकों के विलय हुए। चलिए दोस्तों नेक्स्ट, चलिए दोस्तों नेक्स्ट, एसबीआई की पांच सहायक बैंकों का विलय एसबीआई में कब किया गया? <coughs> ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न देखिए दोस्तों, एसबीआई के पांच सहायक बैंकों का विलय एसबीआई में कब किया गया? 1 अप्रैल 2017। 1 अप्रैल 2017 को एसबीआई के पांच सहायक बैंकों का विलय एसबीआई में कर दिया गया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। निम्नलिखित में से किस सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक में सरकार का शेयर सर्वाधिक है? इस प्रश्न का उत्तर दीजिए दोस्तों। ये ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं competitive exams में। 28 का आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, सॉरी 39। निम्नलिखित में से किस सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक में सरकार का शेयर सर्वाधिक है? उत्तर होगा इंडियन ओवरसीज बैंक। इसका शेयर, इसमें सरकार का शेयर है पिचानवे प्रतिशत, एसबीआई में इक्यावन प्रतिशत। तो इसमें इंडियन ओवरसीज बैंक में सर्वाधिक शेयर है सरकार का, जबकि एसबीआई में शेयर है कम। ज्यादातर बच्चे इसका उत्तर देते हैं एसबीआई बैंक। पेटीएम निम्नलिखित में से कौन सा बैंक है? पेटीएम क्या कृषि बैंक है क्या? क्या व्यापारिक बैंक है क्या? विनियोग बैंक है क्या? नहीं, ये पेमेंट बैंक है जो छोटे लघु व्यापारियों की लेन देन की व्यवस्था को सुगम चलाने के लिए पेमेंट बैंक का शुभारंभ किया गया और आरबीआई ने इनको स्वीकृति दी। आरबीआई ने इनको क्या दी? स्वीकृति दी। तो पेटीएम। विश्व मानव विकास रिपोर्ट 2020 के अनुसार एचडीआई में प्रथम स्थान किस देश का रहा? नॉर्वे। नॉर्वे का पहला स्थान रहा दोस्तों।
नॉर्वे का पहला स्थान रहा दोस्तों। निम्नलिखित में से मानव विकास सूचकांक का सूचक नहीं है। ध्यान से देखो दोस्तों, मानव विकास सूचक का सूचकांक, मानव के विकास का मापन करने के लिए महबूब उल हक ने जो तीन कॉन्सेप्ट दिए उससे पहले ये कहना था कि मानव विकास सूचकांक का आधार क्या है, तो पहले प्रति व्यक्ति आय के आधार पर मानव के विकास की गणना जीवन स्तर के आधार पर की जाती थी। महबूब उल हक साहब ने कहा कि नहीं, यदि वास्तव में मानव के विकास का मापन करना है तो उसके लिए प्रति व्यक्ति आय या जीवन स्तर एक मापदंड नहीं हो सकता। उसके साथ साथ हमें शिक्षा और स्वास्थ्य को भी शामिल करना होगा और उसमें प्रति व्यक्ति आय में साक्षरता और जीवन प्रत्याशा को जोड़ दिया, तो मानव विकास सूचकांक का सूचक नहीं है। शिशु मृत्यु दर, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट, शिशु मृत्यु दर, ये भी कई बार, चाहे वो नवोदय का एग्जाम हो, चाहे सी उसमें केंद्रीय विद्यालय में शिक्षकों का एग्जाम हो, इन, इन सभी में ये क्वेश्चन कई बार प्रतियोगी परीक्षाओं में इसी तरह से आता है। इन्हीं ऑप्शंस के साथ भारत मानव विकास रिपोर्ट 2018 के अनुसार एचडीआई में राजस्थान का स्थान, राजस्थान का स्थान पिछली रिपोर्ट में था दोस्तों सत्रहवां और इस बार है बाईसवां। 2018 की हमारे पास लेटेस्ट रिपोर्ट है, उसके बाद अभी हमारी कोई रिपोर्ट नहीं आई है। अगला सवाल, राजस्थान का वह जिला जिसका एचडीआई में प्रथम स्थान है। राजस्थान का वह जिला जिसका एचडीआई में प्रथम स्थान है, एचडीआई में प्रथम स्थान वाला जिला गंगानगर। एचडीआई में पहला स्थान गंगानगर का है दोस्तों। भारत का वह राज्य जिसका एचडीआई में प्रथम स्थान, भारत का वह राज्य जिसका मानव विकास सूचकांक की दृष्टि से पहला स्थान, यह दोस्तों केरल।
जैविक संसाधन नहीं है, जैविक संसाधन नहीं है। देखिए दोस्तों, मृदा जैविक नहीं है, लेकिन मानवीय श्रम जैविक है, पशु पक्षी भी जैविक है और वनस्पति भी जैविक है। मृदा इसका उत्तर होगा। निम्नलिखित में से सांस्कृतिक संसाधन है, निम्नलिखित में से सांस्कृतिक संसाधन है। अर्थशास्त्रियों ने संसाधनों को तीन पार्ट्स में बांटा, मानवीय संसाधन, सांस्कृतिक संसाधन और प्राकृतिक संसाधन। प्राकृतिक संसाधन में उन्होंने भूमि को शामिल किया और मानवीय संसाधन में श्रम को शामिल किया और सांस्कृतिक संसाधन में दोस्तों, सांस्कृतिक संसाधन में पूंजी को शामिल किया गया। सांस्कृतिक संसाधन में पूंजी को शामिल किया गया दोस्तों। सांस्कृतिक संसाधन में किसको शामिल किया गया? पूंजी को शामिल किया गया। भौगोलिक संसाधन में शामिल है।
हाँ जी।
ये सब चल नहीं रहा इसमें।
हैंग।
हम्म, क्या हैंग हो जाता है?
नहीं नहीं, सुबह कल से चल रहा है हमारा, सुबह कल सुबह आठ बजे से।
हम्म, हम्म, हम्म।
ज़्यादा टच करते हैं ज़्यादा अब बोलते हैं, बात करते हैं।
देखिए दोस्तों, हम लोग इन जो प्रश्नों को आप लोग देख रहे हो तो एक एक प्रश्न में आप लोग देखिए कि चारों ही विकल्प आपके काम के हैं। तो हर विकल्प को जब भी आप प्रश्न का उत्तर दे, सवाल का उत्तर दें, तो प्रत्येक विकल्प के बारे में आपको विचार करना होगा। सब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर देना ज्यादा इजी है, लेकिन ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर देना ज्यादा जटिल है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव में कहीं नहीं है, कहीं कमी, कहीं वृद्धि, ये छोटे-छोटे से शब्द हमसे स्लिप हो जाते हैं। तो यदि आपकी प्रैक्टिस होगी, तो आपकी प्रैक्टिस यदि होगी ढंग से, तो फिर आप उन एक-एक विकल्प पर शानदार ढंग से काम कर सकेंगे।
कितने नंबर पहुँच गए अपन?
48। दोस्तों भौगोलिक संसाधन में शामिल है जैविक और अजैविक दोनों तरह के संसाधनों को,
हाँ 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 तो नहीं हाँ तो फिर।
ये दोनों, इसका आंसर होंगे दोस्तों दोनों। भौगोलिक संसाधन में जैविक और अजैविक दोनों संसाधनों को शामिल किया जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों, संसाधन से हमारा अभिप्राय है, संसाधन से हमारा अभिप्राय है, संसाधन किसे कहेंगे? ये दोस्तों दीर्घ अवधि तक अनेक प्रयोगों में लाए जाएं, वे साधन जो दीर्घ अवधि तक अनेक प्रकार से काम में लाए जाएं, ये सहज सुलभ नहीं हो, पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध न हो, जिनमें एक उपयोगिता या नहीं हो। इसका उत्तर होगा दोस्तों फर्स्ट, क्योंकि संसाधनों में ये नहीं है, हटा दें तो ये सब संसाधनों की विशेषता है। वो सहज सुलभ हो तो संसाधन में शामिल होगा, पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो तो संसाधन में शामिल होगा, जिनमें उपयोगिता और कार्यात्मकता हो तो ये उसमें शामिल होगा। तो दीर्घ अवधि तक अनेक प्रयोगों में लाए जाएं उन्हें संसाधन कहा जाता है। दोस्तों निम्नलिखित में से राजस्थान का एचडीआई कितना है? राजस्थान का एचडीआई है दोस्तों 0.621, 0.621, ये राजस्थान का एचडीआई ध्यान रखिएगा दोस्तों।
राजस्थान में दुग्ध सहकारिता में सर्वोच्च स्तर पर स्थित सहकारी संस्था है। सर्वोच्च स्तर पर सहकारी संस्था राजस्थान सहकारी dairy federation RCDF, Rajasthan cooperative dairy federation, ये शीर्ष संस्था काम कर रही है दोस्तों राजस्थान में। अगला प्रश्न, किस वर्ष को सहकारी शताब्दी वर्ष के रूप में मनाया गया दोस्तों? अब आप खुद ही समझेंगे दोस्तों। देखिए, सहकारिता का शुभारंभ हुआ हमारे देश में 1904 से, और शताब्दी का मतलब होता है 100, और 100 वर्ष 1904 में 100 वर्ष कब पूरे होंगे? आप खुद ब खुद इसका उत्तर दीजिए दोस्तों। शताब्दी वर्ष के रूप में 1904 से सहकारिता का शुभारंभ होता है, और इसमें 100 और जोड़ दीजिए तो इसमें 100 जोड़ देंगे तो 2004 होगा दोस्तों। तो हमारा शताब्दी वर्ष के रूप में किसको मनाया गया? 2004। वर्ष 2004 को सहकारी शताब्दी वर्ष के रूप में मनाया गया। क्यों मनाया गया? उसका एक कारण है दोस्तों, रटिए मत। सहकारी शताब्दी 1904 का तथ्य भी याद रखें तो 2004 भी याद रखें। ये खूब बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि सहकारी साख समितियों का ढांचा है, ये तंत्र है दोस्तों त्रिस्तरीय, ग्राम, कस्बा और तहसील, जिला और राज्य। ग्राम, कस्बा और तहसील एक ही स्तर है, जिला और राज्य, ये त्रिस्तरीय सहकारिता का ढांचा है दोस्तों। सहकारिता का ढांचा त्रिस्तरीय है दोस्तों। ग्राम सेवा सहकारी समिति द्वारा एक ही स्थान पर सभी प्रकार के ऋणों को उपलब्ध कराने वाली योजना, ग्राम सेवा सहकारी समिति द्वारा एक ही स्थान पर सभी प्रकार के ऋणों को उपलब्ध कराने वाली योजना क्रेफी कार्ड योजना, क्रेफी कार्ड योजना। दोस्तों राजस्थान में सहकारिता का शुभारंभ राजस्थान में या भारत में, भारत को सहकारिता की जो देन है वो राजस्थान है दोस्तों। तो भारत या राजस्थान में सहकारिता का शुभारंभ 1904, अभी हमने बात की थी 1904 में सहकारिता का शुभारंभ और 2004 को सहकारी शताब्दी वर्ष के रूप में मनाया गया। 1905 की तिथि भी महत्वपूर्ण है, आगे आएगा तो बताएंगे इसको भी। राजस्थान में प्रथम सहकारी समिति 1905 में, देखो यहां बताना चाह रहा था मैं ये बात, 1905 में कहां स्थापित की गई? भिनाई अजमेर में। यह भी प्रतियोगी परीक्षा में सवाल आ चुका है दोस्तों। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जहां सहकारिता थी वहीं सवाल पूछा गया है कि राजस्थान में पहली सहकारी समिति कहां स्थापित की गई? भिनाई अजमेर में। भिनाई अजमेर में स्थापित की गई दोस्तों। राजस्थान में प्रत्येक जिले के सहकारी बैंक का नाम, राजस्थान में प्रत्येक जिले में जो सहकारी बैंक है उसे केंद्रीय सहकारी बैंक के नाम से जाना जाता है। सभी राज्यों में जिला स्तर पर सहकारी बैंक को केंद्रीय सहकारी बैंक कहा जाता है। जिला स्तर पर केंद्रीय सहकारी बैंक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जिला स्तर पर केंद्रीय सहकारी बैंक कहा जाता है दोस्तों। महिलाओं का महिलाओं के लिए तथा महिलाओं के द्वारा सिद्धांत, महिलाओं का महिलाओं के लिए महिलाओं के द्वारा सिद्धांत किससे संबंधित है? महिला सहकारिता से, यानी महिलाओं को सहयोग करके सहकारिता में आगे लाया जाए और कुछ सहकारी संस्थाएं ऐसी खोली जाए जिसमें महिलाएं मिलकर के अपने उद्देश्यों को पूरा करें, महिलाएं भी काम काज करने लगे, वो भी कार्य करना शुरू कर दें। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, सहकारिता का उद्देश्य का मुख्य उद्देश्य है, सहकारिता का मुख्य उद्देश्य है देखो दोस्तों, वैसे तो सभी सहकारिता के उद्देश्य हैं, लेकिन परस्पर सहयोग के आधार पर गरीब, साधनहीन, आर्थिक दृष्टि से पिछड़े लोगों को बिचौलियों के शोषण से बचाकर उन्हें आर्थिक विकास की धारा में जोड़ना इसका मुख्य उद्देश्य है। वैसे सहकारिता के सभी उद्देश्य हैं, पर इसमें मुख्य इंडिकेट किया है, जब सभी उद्देश्य हो तो उनमें सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य को हमें देखना होगा जो अन्य का भी रिप्रेजेंटेशन करे। मेन जो ऑब्जेक्ट है वो परस्पर सहयोग करके गरीब, साधनहीन, आर्थिक रूप से पिछड़े हुए लोगों और बिचौलियों के शोषण से बचाकर उन्हें आर्थिक विकास की धारा में जोड़ना, ये सहकारिता का मेन पर्पज है, सहकारिता का मेन उद्देश्य है। अगला सवाल, राजस्थान राज्य सहकारी बैंक की स्थापना कब व कहां की गई? राजस्थान राज्य सहकारी बैंक या अपेक्स बैंक की स्थापना कब? 14 अक्टूबर 1953 को jaipur में की गई दोस्तों। 14 अक्टूबर 1953 को jaipur में की गई। राज्य में कृषि साख की त्रिस्तरीय व्यवस्था के लिए जिला स्तर पर कौन सी संस्था है? राज्य में कृषि साख की त्रिस्तरीय व्यवस्था के लिए जिला स्तर पर, जिला स्तर पर कौन सी संस्था है? वो है केंद्रीय सहकारी बैंक। उसका नाम है दोस्तों केंद्रीय सहकारी बैंक। यानी एक प्रश्न कई प्रकार से, कई तरह से पूछा जा सकता है, इसलिए हमें हर तरह से प्रश्न का उत्तर देने के लिए रेडी या तैयार रहना होगा। राजस्थान राज्य सहकारी क्रय विक्रय संघ का संक्षिप्त नाम दोस्तों राजफेड, इसका संक्षिप्त नाम है राजफेड, नेफेड, कनफेड, स्पिनफेड। जो राजफेड राजस्थान में काम करता है, नेफेड पूरे इंडिया में काम करता है। नेशनल एग्रीकल्चरल कोऑपरेटिव फेडरेशन है, नेफेड है, कनफेड कंज्यूमर फेडरेशन है, Spinfed spinning and weaving federation.
प्रदेश में प्रथम भूमि बंधक बैंक की स्थापना 1924 में 1924 में कहां की गई दोस्तों? प्रथम भूमि बंधक बैंक की स्थापना 1924 में अजमेर में की गई दोस्तों। पहला भूमि बंधक, भूमि बंधक बैंक कौन से होंगे? जो किसी भी परिसंपत्ति को गिरवी रख करके ऋण प्रदान करते हैं। किसी परिसंपत्ति को गिरवी रख करके ऋण प्रदान करने वाले बैंक भूमि बंधक बैंक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं दोस्तों? भूमि बंधक बैंक कहलाते हैं। डीग भरतपुर ने इसका उत्तर, डीग भरतपुर में तो कृषि बैंक की स्थापना हुई थी पहले, कृषि बैंक स्थापित हुए थे डीग भरतपुर में। ऐसे ही उत्तर मत ठोको, गलत कर आओगे। राजपूताना महिला नागरिक सहकारी बैंक के नाम से प्रथम महिला नागरिक सहकारी बैंक गठित हुआ। ये दोस्तों jaipur में स्थापित किया गया और उन्नीस सौ पचानवे में इसकी स्थापना हुई। उन्नीस सौ पचानवे में jaipur में इसकी स्थापना की गई दोस्तों। उन्नीस सौ पचानवे jaipur. Rajasthan institute of cooperative, Rajasthan institute of cooperative education and management RICEM का मुख्यालय, राइसेम का मुख्यालय कहां स्थित है? राइसेम का मुख्यालय jaipur में है दोस्तों। देश का पहला राज्य कौन सा है जिसने सहकारिता के क्षेत्र में सहकारी किसान क्रेडिट कार्ड वितरित किए? देश का पहला राज्य कौन सा है जिसने सहकारिता के क्षेत्र में सहकारी किसान क्रेडिट कार्ड वितरित किए? इसका आंसर बताइए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 66 का आंसर, 66 का आंसर है राजस्थान। शाबाश, इसका उत्तर है दोस्तों राजस्थान।
क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों के लिए प्रबंधन में केंद्र, राज्य और सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों की हिस्सेदारी क्रमशः हिस्सेदारी क्रमशः क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों के वित्त प्रबंधन में केंद्र सरकार का योगदान है 50 प्रतिशत, राज्य सरकारों का है 15 प्रतिशत, सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक स्पॉन्सर बैंक का है 35 प्रतिशत। तो इसका उत्तर हो जाएगा बी। क्रमशः पूछा है, इसका क्रम ये रहेगा 35 प्रतिशत केंद्र, 15 प्रतिशत राज्य और 35 प्रतिशत सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक। 35 प्रतिशत सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, वर्तमान में भारत तथा राजस्थान में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की संख्या घटकर क्रमशः क्या रह गई? देखो भारत में 196 बैंक थे, 196 से उनकी संख्या घटकर रह गई 43 और राजस्थान में ये रह गए दो, तो 43 और 2 इनकी संख्या रह गई है। भारत में 43 और राजस्थान में दो। निम्नलिखित में से किन राज्यों में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक नहीं है? सिक्किम और गोवा दो ऐसे राज्य हैं जिनमें क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक नहीं है। सिक्किम और गोवा दो ऐसे राज्य हैं जिनमें क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक नहीं है। सिक्किम और गोवा में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक नहीं है। भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया? भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 में, और अभी लेटेस्ट 2019 में उसमें कई प्रकार के अमेंडमेंट कर दिए गए और 2019 में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम लाया गया है। ये सवाल कई बार पूछा गया है कि भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया और उसका उत्तर होगा 1986, 24 दिसंबर 1986।
ठगी अथवा अनुचित व्यापारिक व्यवहार होने पर हमें शिकायत करनी चाहिए। हमें कहाँ शिकायत करनी चाहिए? उपभोक्ता संरक्षण मंच को हमें शिकायत करनी चाहिए दोस्तों। जिला मुख्यालय नहीं, तहसील नहीं, ग्राम पंचायत को नहीं, हमें उपभोक्ता संरक्षण मंच को। अब जिसमें जिस लेवल का होगा वो जिस क्वांटिटी में होगा उसी के आधार पर। उपभोक्ता विवाद से आशय है, उपभोक्ता विवाद से क्या आशय है? उपभोक्ता विवाद से क्या आशय है? उपभोक्ता ने किसी व्यक्ति के विरुद्ध शिकायत दर्ज कराई हो एवं वह व्यक्ति शिकायत में दर्ज दोषों से इनकार करता है या उन पर विवाद करता है, तो यही ऑप्शन होगा। उपभोक्ता विवाद का आशय यही होगा, पहला ही आंसर होगा इसका। जिला उपभोक्ता मंच के गठन का प्रावधान उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 की किस धारा में है? धारा 28(1 में है दोस्तों, धारा 28(1 में है। अगला सवाल, हमारे देश के उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के तहत निम्न में से कौन सा उपभोक्ता अधिकार शामिल नहीं है? कौन सा उपभोक्ता अधिकार शामिल नहीं है? मैंने दोस्तों आपको जब पढ़ाया था तब भी छह अधिकार बताए थे, सूचना का अधिकार, सुरक्षा का अधिकार, चयन का अधिकार, तो सुनवाई का अधिकार है, उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार है, सूचना प्राप्त करने का अधिकार है, लेकिन स्वस्थ वातावरण का अधिकार नहीं है। स्वस्थ वातावरण का अधिकार नहीं है, ये उपभोक्ता अधिकारों में शामिल नहीं है, इसलिए इसका आंसर होगा सी। अगला प्रश्न, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उपभोक्ता को अधिकाधिक माल की बिक्री करवाता है, उपभोक्ता अधिकारों का संरक्षण एवं संवर्धन करता है, उपभोक्ता विवाद उत्पन्न करता है, उपभोक्ता अधिकारों का संरक्षण एवं संवर्धन करता है। क्योंकि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम का ये मेन ऑब्जेक्ट भी है कि उपभोक्ता के अधिकारों का संरक्षण और उनका संवर्धन करना, उनमें अभिवृद्धि करना। शिकायत का कारण, देखो दोस्तों, शिकायत का कारण क्या हो सकता है? माल त्रुटिपूर्ण होगा तो भी शिकायत होगी, मूल्य ज्यादा लिया गया है तो भी शिकायत होगी, किस्म विवरणानुसार नहीं है तो भी, उपरोक्त सभी, इसके आंसर में सभी शामिल है, सभी शिकायत के कारण होंगे। मूल्य देकर वस्तु अथवा सेवा प्राप्त करने वाले को कहते हैं। मूल्य या वस्तु देकर जो भी हम सेवा प्राप्त करते हैं उसे कहा जाता है उपभोक्ता। उसे क्या कहा जाता है? ना व्यापारी कहेंगे ना किसान कहेंगे, उसे कहेंगे उपभोक्ता। उपभोक्ता संरक्षण की त्रिस्तरीय व्यवस्था में सबसे निचले स्तर पर गठित संस्था कौन सी है? यह है दोस्तों जिला उपभोक्ता मंच, जिसे वर्तमान में जिला उपभोक्ता आयोग, और राज्य स्तर पर है राज्य उपभोक्ता आयोग, और राष्ट्रीय स्तर पर है राष्ट्रीय उपभोक्ता आयोग। राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय उपभोक्ता आयोग। ये देखिए दोस्तों क्वेश्चन, राजस्थान राज्य उपभोक्ता संरक्षण आयोग का गठन कब किया गया? 26 मई 1988। 26 मई 1988।
राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 24 दिसंबर को मनाया जाता है और विश्व उपभोक्ता दिवस 15 मार्च को मनाया जाता है दोस्तों। विश्व उपभोक्ता दिवस 15 मार्च को मनाया जाता है दोस्तों। केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? केंद्र सरकार में उपभोक्ता मामलों का जो प्रभारी मंत्री होता है वही उसका अध्यक्ष होगा। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के तहत केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद की सदस्य संख्या कितनी निर्धारित हुई? ये 36 निर्धारित की गई है दोस्तों, 36। क्या निर्धारित की गई है? 36। उपभोक्ता संरक्षण परिषद का गठन कौन करता है? उपभोक्ता संरक्षण परिषद का गठन कौन करता है? राज्य सरकारें। उपभोक्ता संरक्षण परिषद का गठन करती है राज्य सरकारें। प्रत्येक जिले में कितने जिला मंच स्थापित किए जा सकते हैं? देखो दोस्तों, सामान्यतः प्रत्येक जिले में एक ही जिला मंच होता है, परंतु यदि किसी जिले की पॉपुलेशन या जनसंख्या अधिक हो और वहां पर केसेस ज्यादा हो तो वहां पर एक से ज्यादा भी स्थापित किए जा सकेंगे। तो उसका उत्तर होगा एक या एक से अधिक। एक तो होगा ही होगा, एक से ज्यादा भी स्थापित किए जा सकते हैं। वो डिपेंड करेगा कि वहाँ की पॉपुलेशन की स्थितियाँ क्या है, कितनी पॉपुलेशन की दशाएं हैं, उसके आधार पर किया जा सकेगा।
अब देखो, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 के अधीन, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 के अधीन जिला मंच के अध्यक्ष की योग्यता क्या होती है? वो या तो जिला न्यायाधीश रह चुका हो या वर्तमान में हो या जिला न्यायाधीश की योग्यता रखता हो, तो उसे जिला उपभोक्ता मंच में अध्यक्ष की योग्यता के लिए उपयुक्त माना जाएगा। और ये उच्च न्यायालय का न्यायाधीश हो या रहा हो, वैसी योग्यता हो, तो वो राष्ट्रीय आयोग के लिए होगा। किसके लिए? राष्ट्रीय आयोग के लिए, सॉरी ये होगा राज्य आयोग के लिए। और उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश हो या रहा हो या वैसी योग्यता रखता हो, तो ये होगा राष्ट्रीय आयोग के लिए और ये होगा राज्य आयोग के लिए। तो तीनों को देख लीजिए दोस्तों, ये तीनों की योग्यताएं हैं। 2019 के उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत राज्य आयोग के सदस्य का अधिकतम कार्यकाल पहले भी वही था दोस्तों, पांच वर्ष, और अब भी इस अधिनियम में भी पांच वर्ष ही रखा गया है। भ्रामक विज्ञापनों के मामले में देखो, इस अधिनियम में कुछ विस्तार दिया गया है। उन्नीस, 2019 के अधिनियम में कुछ विस्तार की गई चीजों को। भ्रामक विज्ञापनों के मामले में सेलिब्रिटीज पर अधिकतम जुर्माना राशि क्या रखी गई है? अधिकतम जुर्माना राशि 10 लाख रुपए रखी गई है। परंतु यदि सेलिब्रिटी उस भ्रामक विज्ञापन की पुनरावृत्ति करता है, पुनरावृत्ति करता है तो 50 लाख रुपए तक का जुर्माना किया जा सकेगा। कितना? 50 लाख रुपए तक का जुर्माना किया जा सकेगा। जैसे प्रश्न यूं आए कि भ्रामक विज्ञापनों की पुनरावृत्ति की स्थिति में सेलिब्रिटीज पर कितनी राशि के दंड का प्रावधान इस अधिनियम में रखा गया, तो आपका उत्तर होगा 50 लाख। और यदि सीधा सिंपल प्रश्न आता है कि भ्रामक विज्ञापनों के मामले में सेलिब्रिटीज पर अधिकतम जुर्माना राशि क्या रखी गई है, तो आपका उत्तर होगा 10 लाख रुपए। लेकिन भ्रामक विज्ञापन, भ्रामक विज्ञापन का मतलब है कि जैसे अमिताभ बच्चन दिखाते हैं ना कि वो सीमेंट का ऐड कर देता है, कभी किसका ऐड कर देता है, तो यदि वो सीमेंट में वो गुणवत्ता नहीं पाई जाए तो उसमें सेलिब्रिटीज भी दोषी पाए जाएंगे। कोई कोका कोला का एडवर्टाइजमेंट करता है, कोई थम्स अप का करता है, तो ये जो ऐड करने वाले लोग हैं, यदि वो उत्पाद या वो वस्तु वैसी जो बता रहे हैं वैसी नहीं है तो फिर उन पर केस दायर किया जा सकता है, वो भ्रामक विज्ञापन कहलाएगा। क्या कहलाएगा वो? भ्रामक विज्ञापन कहलाएगा। निम्नलिखित में से 2019 के उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम में शामिल नहीं है। देखो इसमें शामिल नहीं है पूछा गया है दोस्तों। देखिए सीसीपीए का सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के गठन का प्रावधान इसमें रखा गया है। ई कॉमर्स को पहली बार इस दायरे में शामिल किया गया है। प्रोडक्ट और लायबिलिटीज को भी इसमें शामिल किया गया है। जिला उपभोक्ता में शिकायत राशि जो पहले 20 लाख रुपए रखी गई थी उसे अब बढ़ाकर 1 करोड़ रुपए कर दी गई। इसलिए वर्तमान में ये असत्य कथन है। इसके अनुसार 20 लाख रुपए से बढ़कर के ये 1 करोड़ रुपए कर दी गई दोस्तों। 20 लाख रुपए से बढ़कर 1 करोड़ रुपए कर दी गई ये राशि। भारत में स्थापित प्रथम बीमा कंपनी, भारत में स्थापित पहली बीमा company Oriental Life Insurance, Oriental Life Insurance ये 1818 में स्थापित की गई। तो भारत में स्थापित प्रथम बीमा कंपनी, पहली बीमा कंपनी। अगला सवाल, भारत में बीमा के इतिहास के संदर्भ में असत्य कथन है। भारत में बीमा के इतिहास के संदर्भ में असत्य कथन है। प्राचीन समय में संसाधनों को पूलिंग पर रखा जाता था, ये बिल्कुल सही बात है। पूलिंग का मतलब है सुरक्षित, एकत्रित या संग्रहित। जब टेम बेटेम हमें आड़े आए, जब भी हमें जरूरत पड़े तो कुछ संसाधनों को हम रिजर्व में रखते थे कि जिससे हमें किसी प्रकार की कोई जोखिम होती है तो उस समय हम इन संसाधनों को काम में ले लें। तो प्राचीन समय में बीमा की पद्धति थी।
याज्ञवल्क्य के द्वारा रचित अर्थशास्त्र में इसका वर्णन मिलता है। क्या अर्थशास्त्र की रचना याज्ञवल्क्य ने की है या कौटिल्य ने की है? कौटिल्य ने की है। तो फिर असत्य कथन है तो यही असत्य हो गया ना, यही असत्य कथन हो गया दोस्तों, क्योंकि याज्ञवल्क्य के द्वारा रचित अर्थशास्त्र नहीं है, कौटिल्य द्वारा रचित अर्थशास्त्र है। मनु द्वारा रचित मनुस्मृति में इसका वर्णन मिलता है, बिल्कुल सही बात है। और प्राचीन समय से ही हमारी संस्कृति का हिस्सा रहा है, प्राचीन समय से ही बीमा हमारी संस्कृति का हिस्सा रहा है, बीमा हमारी संस्कृति का हिस्सा रहा है प्राचीन समय से ही। निम्नलिखित में से वह प्रथम कानून जो जीवन बीमा और सामान्य बीमा दोनों को कवर करता है। जैसे पहले के जितने भी कानून बने वो सभी केवल जीवन बीमा को कवर करता था, लेकिन ये एक ऐसा कानून बनाया गया जो सामान्य बीमा और जीवन बीमा दोनों को कवर करता है, वो इंडिया इंश्योरेंस कंपनी एक्ट 1938, इंडिया इंश्योरेंस कंपनी एक्ट 1938 में जीवन बीमा तथा सामान्य बीमा दोनों को इसने कवर किया। निम्नलिखित में से 107 सामान्य बीमा कंपनियों का विलय कितनी कंपनियों में किया गया दोस्तों? चार कंपनियों में इन सभी 107 कंपनियों को मिला दिया गया। 107 कंपनियों को चार कंपनियों में मिला दिया गया, उसमें विलय कर दिया गया। ये सवाल बताएं दोस्तों, बीमा शिक्षा के जनक निम्नलिखित में से कौन है? बीमा शिक्षा के जनक निम्नलिखित में से कौन है? बीमा शिक्षा के जनक निम्नलिखित में से कौन है? बीमा शिक्षा के जनक सोलोमन एस हुबेनर्स, और ये भाई साहब यूएसए के हैं, अमेरिका के हैं दोस्तों, यूएसए।
मल्होत्रा समिति द्वारा की गई सिफारिशों के अनुसार 1999 में कौन सा परिवर्तन नहीं किया गया? मल्होत्रा समिति द्वारा की गई सिफारिशों के अनुसार 1999 में कौन सा परिवर्तन नहीं किया गया? निजी क्षेत्र को बीमा कारोबार में प्रवेश की अनुमति दी गई। भारतीय जीवन बीमा निगम के गठन की सिफारिश की गई। भारतीय बीमा नियामक विकास प्राधिकरण का गठन किया गया। ये परिवर्तन नहीं किया गया दोस्तों। भारतीय जीवन बीमा निगम के गठन की सिफारिश इसमें नहीं की गई दोस्तों। निजी क्षेत्र को बीमा कारोबार में प्रवेश की अनुमति दी गई और भारतीय बीमा नियामक विकास प्राधिकरण का गठन किया गया। इसमें पूछा गया है नहीं, इसलिए नहीं स्किप हो जाएगा तो हमारा उत्तर आप पहले ही लगा दोगे, ये गड़बड़ होने के चांस होते हैं बहुत सारे। भारतीय बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण आईआरडीआई का मुख्यालय कहाँ है? भारतीय बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों? हैदराबाद में। भारतीय बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण का मुख्यालय हैदराबाद में है दोस्तों। निम्नलिखित में से बीमा जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? निम्नलिखित में से बीमा जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? निम्नलिखित में से बीमा जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? बीमा जागरूकता दिवस दोस्तों 19 अप्रैल, 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता दिवस, 24 को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस और 1 सितंबर 1956 में भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना की गई। ये चारों ही तिथियां किसी न किसी रूप में रेलेवेंट हैं, हमें याद रखने योग्य हैं। इन प्रश्नों पर इसी तरह से आप विचार करें दोस्तों, प्लीज हर प्रश्न को इस दृष्टि से देखें।
भारत में फसल बीमा के जनक निम्न में से कौन है? भारत में फसल बीमा के जनक निम्न में से कौन है? भारत में फसल बीमा के जनक अभिनंदा घोष और भारत में बीमा के जनक विनायक महादेव दांडेकर। तो इसका उत्तर होगा अभिनंदा घोष, फसल बीमा के जनक। देश में भारतीयों द्वारा स्थापित प्रथम बीमा कंपनी कौन सी है? भारतीयों द्वारा स्थापित प्रथम बीमा कंपनी कौन सी है? Bombay life insurance company. Bombay life insurance company, Bombay life insurance company. भारतीय बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण का गठन कब किया गया? भारतीय बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण का गठन कब किया गया? 19 अप्रैल 2000 को इसका गठन किया गया दोस्तों। 19 अप्रैल 2000 को इसका गठन किया गया। आईआरडीए का पूरा नाम, आईआरडीए का पूरा नाम देखें दोस्तों, आईआरडीए का पूरा नाम, आईआरडीए का पूरा नाम, आईआरडीए का पूरा नाम देखो दोस्तों, insurance regional and development authority of India, insurance regional and development authority of India, ये भी नहीं है। Insurance regulatory and development authority of India, ये इसका पूरा नाम है दोस्तों। कई competitive exams में इसका पूरा नाम पूछा जाता है। तो insurance regulatory and development authority of India, भारतीय बीमा विकास प्राधिकरण। नेक्स्ट आगे देखते हैं दोस्तों, देखिए दोस्तों, आपको बहुत ही अच्छा लग रहा होगा कि mission ने जो मुहिम छेड़ रखी है आप लोगों के हित में, mission की पूरी टीम शानदार ढंग से आप लोगों के लिए काम कर रही है और इसका रिजल्ट आप जरूर देंगे। 100% आप शानदार ढंग से इसका लाभ ले सकेंगे और आप सेलेक्ट होंगे। नेक्स्ट, आगे अगला प्रश्न हम लोग बात करते हैं दोस्तों, सामान्यतः बीमा कितने प्रकार के होते हैं? वैसे तो क्या है कि बीमा को वैसे प्रकारों में डिसाइड करना बड़ा मुश्किल टास्क है, लेकिन सामान्यतः यदि आपसे पूछा जाए तो बीमा 8 तरह के होंगे दोस्तों। सामान्यतः बीमा कितनी तरह के होंगे? 8 तरह के होंगे बीमा। अब देखिए दोस्तों, भारत में बीमा के जनक, भारत में बीमा के जनक, देखो रॉबर्ट ओवेन की बात करें तो ये सहकारिता के जनक है दोस्तों। रॉबर्ट ओवेन सहकारिता के जनक है। विनायक महादेव दांडेकर, विनायक महादेव दांडेकर बीमा के जनक है। अभिनंदा घोष फसल बीमा के, अभिनंदा घोष फसल बीमा के जनक है दोस्तों। अभिनंदा घोष किसके जनक है? फसल बीमा के जनक। भारत में बीमा का शुभारंभ, भारत में बीमा का शुभारंभ दोस्तों, भारत में बीमा का शुभारंभ 1818 में हुआ। भारत में बीमा का शुभारंभ 1818 में हुआ। कृषि बीमा कंपनी लिमिटेड की स्थापना कब की गई? कृषि बीमा लिमिटेड की स्थापना कब की गई? 20 दिसंबर 2002 को। कृषि बीमा कंपनी लिमिटेड की स्थापना कब की गई दोस्तों? 20 दिसंबर 2002।
भारतीय जीवन बीमा निगम का मुख्यालय कहाँ स्थित है? भारतीय जीवन बीमा निगम का मुख्यालय मुंबई में है दोस्तों। अधिकांश जो फाइनेंशियल या बीमा से संबंधित जो कंपनियां हैं उनमें अधिकांश के हेड ऑफिस मुंबई में है दोस्तों। अधिकांश के हेड ऑफिस कहाँ पर है? मुंबई में। अधिकांश के हेड ऑफिस मुंबई में है। United India Insurance Company Limited की स्थापना, यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस लिमिटेड की स्थापना 18 फरवरी 1938 को इसकी स्थापना की गई दोस्तों। ये तथ्यात्मक चीजें हैं दोस्तों, ये तथ्यात्मक प्रश्न है। कृषि बीमा कंपनी लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? कृषि बीमा कंपनी लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? देखिए दोस्तों, कृषि से संबंधित जितनी भी संस्थाएं हैं, चाहे वो बीमा से संबंधित या अन्य प्रकार से संबंधित, उनमें अधिकांश का जो हेड ऑफिस है वो नई दिल्ली में है। कृषि से संबंधित राष्ट्रीय स्तर की जो संस्थाएं हैं उनके हेड ऑफिस दिल्ली में है दोस्तों। कहाँ पर है? दिल्ली में। अगला प्रश्न, भारत में सार्वजनिक क्षेत्र की सबसे बड़ी बीमा कंपनी कौन सी है? भारत में सार्वजनिक क्षेत्र की सबसे बड़ी बीमा कंपनी एलआईसी ऑफ इंडिया, भारतीय जीवन बीमा निगम, सार्वजनिक क्षेत्र की सबसे बड़ी बीमा कंपनी। यदि निजी क्षेत्र की सबसे बड़ी बीमा कंपनी या बैंक की बात करें तो वो है एचडीएफसी। निजी क्षेत्र में एचडीएफसी है और सार्वजनिक क्षेत्र में एलआईसी है। LIC, life insurance corporation of India, life insurance corporation of India.
देखिए दोस्तों, ये है C C W C central warehousing corporation, केंद्रीय भंडार गृह निगम। तो सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में की गई और इसका हेड ऑफिस नई दिल्ली में है दोस्तों। केंद्रीय है ना, इसलिए हेड ऑफिस भी दिल्ली में है। इसका उद्देश्य देश में कृषि उपजों को सुरक्षित रखने के लिए, देश में कृषि उपजों को सुरक्षित रखने के लिए वैज्ञानिक पद्धति आधारित भंडार गृहों का निर्माण करना। देश में कृषि उपजों को सुरक्षित रखने के लिए वैज्ञानिक पद्धति आधारित भंडार गृहों का निर्माण करना, ये इसका उद्देश्य है दोस्तों। अगला सवाल, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान का हेड ऑफिस कहाँ स्थित है? केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान, ये भी कई बार प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा गया है। इसकी स्थापना 1959 में की गई दोस्तों, उन्नीस सौ उनसठ में, और इसका हेड ऑफिस है जोधपुर में। इसका उद्देश्य राज्य में मरु प्रसार को रोकने के लिए, राज्य में मरु प्रसार को रोकने के लिए, मरु प्रसार को रोकने के लिए वृक्षारोपण का कार्य करना। मरु प्रसार को रोकने के लिए वृक्षारोपण का कार्य करना। राजस्थान राज्य औद्योगिक विकास एवं विनियोग निगम, इसकी शॉर्ट फॉर्म है दोस्तों RIICO. Rajasthan industrial development, Rajasthan state industrial development and investment corporation, Rajasthan राज्य औद्योगिक विकास एवं विनियोग निगम की स्थापना, इसकी स्थापना 1980 में की गई दोस्तों। वैसे 1961 में हम लोग बात करें तो 1961 में राजसिको, राजसिको की स्थापना की गई और 1955 में आरएफसी की स्थापना की गई, राजस्थान फाइनेंस कॉरपोरेशन, और राजकॉन राजस्थान कंसल्टेंसी ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना 1978 में की गई। तो 1980 में ये दोस्तों क्या है कि जो तिथियां हैं वो अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस को रिप्रेजेंट करने वाली है, क्योंकि चारों संस्थाएं राजस्थान की हैं और आरएफसी भी आपने पढ़ा है, राजसिको भी पढ़ा है, राजकॉन भी पढ़ा है। ये चारों ही तिथियां प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछी जाती रही, पूछी जाती और पूछी जाती रही है और पूछी जाएगी। संस्कृत की क्लास होगी दोस्तों, 100% संस्कृत की क्लास होगी। जो भी आपका स्केड्यूल दिया हुआ है, जो भी आपका शेड्यूल है, उसमें वो क्लास है और वो होगी। सुन लिया?
अभी चलना तो चलो, अभी तो हो रहा है ना।
हाँ हाँ,
हाँ, चलो, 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 चलो।
नहीं वो तो बच्चे पूछ रहे थे, बच्चे पूछ रहे थे कि संस्कृत की क्लास होगी क्या।
कभी और लेना तो।
सोलर पार्क कहाँ स्थित है? सोलर पार्क कहाँ स्थित है? भड़ला जोधपुर। सोलर पार्क कहाँ स्थित है दोस्तों? Bhadla Jodhpur. Leisure city complex Achrol, Delhi road, Jaipur. Leisure city जो आरामदायक उत्पाद है, आरामदायक प्रोडक्ट है, उनका जो पार्क है, कॉम्प्लेक्स है, वो अचरोल दिल्ली रोड jaipur में स्थापित किया गया। इन स्थानों के नाम पूछे जाते रहे दोस्तों competitive exams में। PPP, public private partnership park, PPP public private partnership park, सार्वजनिक निजी सहभागिता पार्क, सार्वजनिक निजी सहभागिता पार्क, ये चौमू, बगरू, jaipur, पाली, किशनगढ़, इन सभी स्थानों पर पीपीपी पार्क स्थित है। चौमू, बगरू, jaipur, किशनगढ़, अजमेर और पाली, इन स्थानों पर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पार्क स्थापित किए गए हैं।
Hindustan salt limited, Hindustan salt limited की स्थापना, हिंदुस्तान सॉल्ट लिमिटेड की स्थापना 1949 में, हिंदुस्तान सॉल्ट लिमिटेड की स्थापना उन्नीस सौ उनचास में की गई दोस्तों। कांकरोली राजसमंद में स्थित उद्योग है, कांकरोली राजसमंद में स्थित उद्योग है JK tyre tube, Saint Gobain glass factory, glass industry, ये भिवाड़ी। ये REET एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि सेंट गोबेन ग्लास इंडस्ट्री कहां पर है 2012 में, कि सेंट गोबेन ग्लास इंडस्ट्री कहां पर है, भिवाड़ी अलवर में। जोधपुर ऊन फैक्ट्री ये जोधपुर में ही है दोस्तों, जोधपुर ऊन फैक्ट्री जोधपुर में है। और वैगन फैक्ट्री ये कोटा में है। और सिमको वैगन की बात करें तो भरतपुर में है। वैगन फैक्ट्री कोटा में और सिमको वैगन फैक्ट्री भरतपुर में। सिमको वैगन फैक्ट्री से सवाल दो बार आया है प्रतियोगी परीक्षाओं में, RAS में और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में। यहां से खूब सारे सवाल पूछे जाते रहे हैं दोस्तों। प्रथम औद्योगिक नीति, राजस्थान सरकार की पहली औद्योगिक नीति कब घोषित की गई? राजस्थान सरकार की पहली औद्योगिक नीति कब घोषित की गई? 24 जून 1978। दूसरी औद्योगिक नीति दिसंबर 1990। तीसरी औद्योगिक नीति 15 जून उन्नीस सौ चौरानवे। चौथी औद्योगिक नीति उन्नीस सौ अट्ठानवे और पांचवी औद्योगिक नीति 19 जून 2010। राजस्थान सरकार ने अब तक पांच औद्योगिक नीतियां घोषित की। पहली 24 जून 1978 एलडीसी लेवल के जो एलडीसी के एग्जाम में ये सवाल पूछा गया था कि प्रथम औद्योगिक नीति कब घोषित की गई, दूसरी 1990 में, तीसरी उन्नीस सौ चौरानवे में, चौथी उन्नीस सौ अट्ठानवे में और पांचवी 19 जून 2010।
The Mewar sugar mills limited कहाँ स्थित है? कई बार प्रश्न आया कि द मेवाड़ शुगर मिल्स की स्थापना कब हुई? 1932 में। द मेवाड़ शुगर मिल्स, और ये भूपाल सागर चित्तौड़गढ़ में स्थित है दोस्तों। भूपाल सागर चित्तौड़गढ़ में, श्री गंगानगर में श्री गंगानगर शुगर मिल्स लिमिटेड की स्थापना हुई। ये सार्वजनिक क्षेत्र की हुई स्थापित यहाँ पर गंगानगर में। और केशोराई पाटन में, केशोराई पाटन बूंदी में सहकारी क्षेत्र में शुगर मिल स्थापित की गई। तो भूपाल सागर में 1932 में। The Krishna textile mills limited की स्थापना कब की गई? The Krishna textile mills limited की स्थापना कब की गई? अठारह सौ नवासी में। पिछली बार प्रश्न आया था कि the Krishna textile mills limited, शायद प्रश्न ये था कि पहली राजस्थान में पहली सूती मिल कौन सी स्थापित की गई या कहां स्थापित की गई? The Krishna textile mills limited अठारह सौ नवासी में स्थापित की गई दोस्तों।
ऐसे ही चला दिया
ऐसे नहीं चला था सर मैं।
ऐसे ही सर को ऐसे ही क्या अच्छा ठंड से वो सर्दी वगैरह
भारत की पहली औद्योगिक नीति,
ये ठीक है।
देखिए दोस्तों, भारत की पहली औद्योगिक नीति ही मत समझिए, आप ध्यान से देखिए। पहली औद्योगिक नीति 6 अप्रैल 1948 को स्वतंत्र भारत की पहली औद्योगिक नीति, और स्वतंत्रता के बाद जब हमने पहली औद्योगिक नीति और पहली पंचवर्षीय योजना के जो अनुभव हमने लिए, उसके बाद हमने दूसरी औद्योगिक नीति 30 अप्रैल 1956 को और तीसरी औद्योगिक नीति 1977 को, चौथी औद्योगिक नीति 1980 को और पांचवी औद्योगिक नीति 31 मई 1990 को और लेटेस्ट नई औद्योगिक नीति 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को घोषित की गई, जिसे नई औद्योगिक नीति भी कहा जाता है। जिसे क्या कहा जाता है दोस्तों? नई औद्योगिक नीति कहा जाता है। तो इस प्रश्न में आप छह फैक्ट्स देखेंगे। पहली औद्योगिक नीति 6 अप्रैल 1948 को और दूसरी औद्योगिक नीति 56 को कंटिन्यूस याद करें, 48, 56, 77, 80, 90, 91, इस तरीके से आप लोग देखें दोस्तों।
बहुत बढ़िया। गुड इवनिंग एवरीवन, आप सभी लोगों का बहुत बहुत अभिनंदन। mission के इस यूट्यूब चैनल पर, mission के इस मंच पर शिक्षकों ने पिछले 40 घंटे से लगातार आप लोगों के लिए जो मेहनत की है और जो कर रहे हैं, डॉक्टर राकेश शर्मा जी वे आपके सामने खड़े हैं और ये इकोनॉमिक्स के बड़े गजब के विशेषज्ञ हैं और कई वर्षों से mission में अपनी सेवाएं दे रहे हैं। आप RAS और सिविल सर्विसेज की परीक्षाओं में अर्थव्यवस्था से नेट जेआरएफ की तैयारी करवाते हैं और बहुत गजब का होल्ड इनका है। अंतिम चरण की इस अंतिम आ, सोपान में इकोनॉमिक्स की वो डोज आपको दी जा रही है जो परीक्षा हॉल में आपके बहुत काम आने वाली। आप सब लोगों के लिए बहुत बहुत दुआएं, आप सब लोगों को बहुत बहुत आशीर्वाद। जीवन के हर कालखंड में आप लोग सफल हो जाएं और ये REET अब की बार आपके द्वार आ जाए, ये हमारा उद्देश्य है। आप पढ़ें और पढ़ते रहें और डॉक्टर साहब जो समझा रहे हैं उसे अच्छी तरह समझे। इकोनॉमिक्स क्या फैक्ट्स बेस है, इसको याद ज़्यादा करना पड़ता है, समझना कम पड़ता है, इसलिए इसमें ज़्यादा कंसंट्रेशन की ज़रूरत है। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत अभिनंदन। सर लास्ट मोमेंट है इनका, है ना, लगभग 24 घंटे बाद, 48 घंटे बाद इनकी परीक्षा का टाइम है। इस अंतिम समय के लिए आप इनके लिए क्या विशेष रणनीति सोचते हैं सर? डॉक्टर साहब
देखिए दोस्तों, यदि हम लोग अब आपके पास समय कम है तो अब कोई ज़्यादा समय नहीं रहा, आप लोगों ने बहुत अच्छे से प्रिपरेशन की है, mission ने आपको पूरा साथ दिया है, तो आप लोग एक रणनीति इस प्रकार की अपनाएं कि जितना आपने पढ़ लिया अब उससे कोई बहुत ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप उसमें यदि कोई और भी पढ़ना चाहेंगे, अपने दिमाग में यदि नेगेटिविटी रखेंगे कि मुझे ये नहीं आता, मुझे वो नहीं आता, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। आप ये मानकर चलें कि जब हम mission के इतने प्रश्नों का उत्तर हम दे रहे हैं और हमने mission से इतनी चीज़ें सीख रहे हैं तो आपको सारी चीज़ें आती हैं और आप बिल्कुल कॉन्फिडेंट होकर के अपना एग्ज़ाम देने जाएं। आप बहुत ही शानदार ढंग से करेंगे और आप बिल्कुल सफल होकर लौटेंगे एग्ज़ाम हॉल से, बड़े उछलते हुए कूदते हुए आप एग्ज़ाम हॉल से बाहर निकलेंगे। ये मेरी दुआएं हैं दोस्तों। आप
क्या बात है सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इतनी बढ़िया दुआएं इनको दी है। सर की कक्षा चल रही है और सर की कक्षा के ठीक बाद अब संस्कृत लैंग्वेज आपके लिए आने वाली है, जिस संस्कृत को लेकर आप 30 में से 30 नंबर लाना चाहते हैं, संस्कृत के विद्वान विशेषज्ञ अगली कक्षा को लेंगे और तब तक आप सर की कक्षा का आनंद लें और अपनी तैयारी करें, लाइक करें, शेयर करें और अगली कक्षा संस्कृत की कक्षा को बड़े मनोयोग से लें, जो REET लेवल फर्स्ट और REET लेवल सेकंड के लिए भी है। हालांकि सर की कक्षा भी REET लेवल फर्स्ट के लिए भी उपयोगी है, सेकंड SST के लिए ज़्यादा उपयोगी है। तो धन्यवाद सर, आप कक्षा को कंटिन्यू करें। Thank you sir.
Thank you sir. चलिए दोस्तों, नेक्स्ट हम लोग बात कर रहे थे संगरूर कागज उद्योग। ये संगरूर है दोस्तों, संगरूर में कागज उद्योग है और ये पंजाब में स्थित है दोस्तों। पिछली बार प्रतियोगी परीक्षा में इसी तरह से क्वेश्चंस आए थे कि ये का ये उद्योग कहां पर स्थित है, ये उद्योग कहां पर स्थित है, तो हमें पता होना चाहिए कि संगरूर कागज उद्योग कहां पर है। भारत का वृहद कागज उद्योग नवगांव असम में स्थित है। तो इस तरीके की बहुत सारी चीजें हैं जो आपको ध्यान में है। अगला सवाल, Tata iron, Tata iron and steel company की स्थापना साकची झारखंड में की गई दोस्तों। Tata iron and steel company की स्थापना साकची झारखंड में की गई। और राउरकेला इस्पात कारखाना, देखो दोस्तों मैं जनरली कहता हूं, बच्चे बहुत उछलते कूदते इस बात को कहते हैं कि पिछली बार पूछा गया था भीरू भिलाई इस्पात कारखाना, भी का मतलब है भिलाई इस्पात कारखाना, भीरू राज दुबरी, भीरू राज दुबरी, भिलाई इस्पात कारखाना, राउरकेला इस्पात कारखाना, दुर्गापुर इस्पात कारखाना, भीरू राज दुबरी ऐसे याद करें। ये रूस के सहयोग से, ये जर्मनी के सहयोग से और ये ब्रिटेन के सहयोग से, और बोरू बोकारो इस्पात कारखाना भी रूस के सहयोग से। यहां पर सवाल पूछा गया दोस्तों राउरकेला इस्पात कारखाना, तो आपको बिल्कुल राज याद रहना चाहिए। क्या याद रहना चाहिए दोस्तों आपको? राज। क्या याद रहना चाहिए? राज। राउरकेला इस्पात कारखाना जर्मनी के सहयोग से आपका उत्तर होगा, जर्मनी के सहयोग से। और भिलाई इस्पात कारखाना रूस के सहयोग से, दुर्गापुर इस्पात कारखाना ब्रिटेन के सहयोग से स्थापित किया गया दोस्तों। बोकारो इस्पात कारखाना, बोकारो इस्पात कारखाना बोकारो झारखंड में स्थित है दोस्तों। बोकारो इस्पात कारखाना कहां पर स्थित है? Bokaro Jharkhand. Steel authority of India limited की स्थापना कब की गई? 1973 में। स्टील इंडिया लिमिटेड की स्थापना 1973 में की गई दोस्तों। भारतीय इस्पात प्राधिकरण की स्थापना 1973।
राखा कॉपर परियोजना, राखा कॉपर परियोजना कहां स्थापित की गई? सिंहभूमि झारखंड में दोस्तों, सिंहभूमि झारखंड में राखा परियोजना स्थापित की गई। Bharat heavy electricals limited, Bharat heavy electricals limited कहां स्थित है? भोपाल एमपी में। ये तथ्यात्मक प्रश्न है दोस्तों, थोड़ा सा रूखा विषय है, फिर भी आप लोगों के लिए बहुत यूजफुल है। इसको जितना भी मैं इंटरेस्टिंग बनाना चाह रहा था उतना बनाने की कोशिश की है, आप बहुत आनंद से देखें। देखो ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। भारत में कच्चे तेल के उत्पादन की दृष्टि से, भारत में कच्चे तेल के उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान का कौन सा स्थान है? और राजस्थान का दूसरा स्थान है। लगभग 22 से 23% भारत में कच्चा तेल राजस्थान में प्रोड्यूस किया जाता है दोस्तों। भारत एक दशक में, देखो दोस्तों पॉपुलेशन एक बड़ा मुद्दा है, जनसंख्या को लेकर के हम प्रश्नों की बात करेंगे, अब पॉपुलेशन पर हम लोग बात करेंगे। भारत एक दशक में ब्राजील को जन्म दे देता है, जबकि एक वर्ष में ऑस्ट्रेलिया को जन्म दे देता है। इस प्रश्न का उत्तर तो है ब्राजील। भारत एक दशक में किसको जन्म दे देता है? ब्राजील को, एक वर्ष में ऑस्ट्रेलिया को। और एक लंबी छलांग वाला दशक, एक महान विभाजक दशक, महान विभाजक दशक 1921, लंबी छलांग वाला दशक 1961। और भारत में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर, भारत में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर 1971 में, और यदि राजस्थान में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला वर्ष पूछे तो 1981 होगा दोस्तों। ये प्रतियोगी परीक्षाओं में जो तथ्य हैं कई बार पूछे गए हैं, कई बार प्रतियोगी परीक्षाओं में तथ्य पूछे गए हैं दोस्तों। अगला सवाल, अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का कितने प्रतिशत है? भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का कितने प्रतिशत है? 17.5% है दोस्तों। विश्व की जनसंख्या भारत की जनसंख्या की कितने प्रतिशत है? पांच सत्रह पॉइंट पांच। ये इसका उत्तर होगा दोस्तों, 17.5%।
17.5% है। अगला प्रश्न, 2011 की जनगणना का शुभारंभ कब हुआ? 1 अप्रैल 2010। 1 अप्रैल 2010 से 2011 की जनगणना का कार्य शुरू हुआ। अभी दोस्तों 2021 की जनगणना कोरोना काल के कारण नहीं हो पाई, इसलिए हमें 2011 की जनगणना के आंकड़े ही याद रखने होंगे, क्योंकि कोरोना काल ने हमें बहुत, हमारी बहुत सारी अव्यवस्थाएं हुई है, उनमें जनगणना भी हमारी एक अव्यवस्था का कारण है जिसके कारण नहीं हो पाई है। दोस्तों जनसंख्या के बारे में बहुत सी चीज़ें हैं। जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, तो जनसंख्या के संदर्भ में चंद्रशेखर ने कहा था कि Indian beds are more fertile than Indian fields. Bharat में जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, तो भारतीय बिस्तर भारतीय खेतों से ज़्यादा उपजाऊ है, ऐसा चंद्रशेखर का कोटेशन है। यानी हमारे यहाँ पॉपुलेशन की जो स्थिति है वो खाद्यान्नों की तुलना में बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। तो खाद्यान्नों की, खाद्यान्नों का उत्पादन तो वर्ष में एक बार होता है, लेकिन जनसंख्या तो वर्ष भर चलती है, वर्ष भर पॉपुलेशन की स्थितियां हैं। 2011 की जनगणना कौन सी जनगणना है? बिल्कुल आप लोग इसको काउंट करके ध्यान में रख सकते हैं। 2011 की जनगणना 15वीं जनगणना है दोस्तों। 2011 की जनगणना कौन सी है? 15वीं जनगणना। और नियमित की बात करें तो 2011 की नियमित 14वीं जनगणना है, और 2016 की, 2021 की 16वीं जनगणना है। 2021 की कौन सी होगी? 16वीं जनगणना। 2021 की 16वीं जनगणना होगी। भारत में जातिगत गणना का कार्य कब शुरू हुआ? 1 नवंबर 2011 से। भारत में जातिगत गणना का कार्य 1 नवंबर 2011 से शुरू हुआ दोस्तों। भारत में जातिगत गणना का कार्य 1 नवंबर 2011 से शुरू हुआ। यूआईडीए के प्रथम महानिदेशक या अध्यक्ष प्रथम श्री राम सेवक शर्मा, और प्रेजेंट में है दोस्तों श्री डॉक्टर सौरभ गर्ग। डॉक्टर सौरभ गर्ग इसके महानिदेशक है प्रेजेंट, और पहले हैं श्री राम सेवक शर्मा। ये RAS और विभिन्न competitive exams में पूछा जा चुका है।
2011 की जनगणना के अनुसार भारत में अंतिम साक्षरता दर, देखो दोस्तों ध्यान से देखो, अंतिम साक्षरता दर तिहत्तर प्रतिशत। राजस्थान में साक्षरता दर, राजस्थान में साक्षरता दर अनंतिम सड़सठ पॉइंट जीरो छह प्रतिशत। राजस्थान में अंतिम साक्षरता दर, अंतिम साक्षरता दर छियासठ पॉइंट एक प्रतिशत और भारत में अनंतिम साक्षरता दर चौहत्तर पॉइंट जीरो चार प्रतिशत। एक ही प्रश्न में अनंतिम और अंतिम आंकड़े, वो भी भारत और राजस्थान के, आप याद रख सकेंगे दोस्तों, याद कर सकेंगे। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य, देखिए दोस्तों फर्स्ट नंबर पे ये हमारा उत्तर है उत्तर प्रदेश, और न्यूनतम सिक्किम, सेकंड महाराष्ट्र और सेकंड लास्ट पे है मिजोरम। सेकंड लास्ट पे है दोस्तों मिजोरम। 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला, राजस्थान में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर बाड़मेर फर्स्ट, सेकंड नंबर पे जैसलमेर, सबसे लास्ट न्यूनतम गंगानगर और सेकंड लास्ट पे है झुंझुनू। ये चारों जिले हैं दोस्तों। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक जन घनत्व वाला राज्य, सर्वाधिक जन घनत्व बिहार, सेकंड पश्चिम बंगाल और न्यूनतम अरुणाचल प्रदेश और सेकंड लास्ट पे है Mizoram, second last Mizoram, second last पे है दोस्तों मिजोरम।
2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की दूसरी सर्वाधिक साक्षरता दर किस जिले की रही? दूसरी सर्वाधिक साक्षरता दर किस जिले की रही? फर्स्ट नंबर पे कोटा और सेकंड नंबर पे है दोस्तों jaipur। jaipur फर्स्ट पे है कोटा, लास्ट जालोर और सेकंड लास्ट पे है सिरोही। एक ही प्रश्न में चार चार बातें कही जा रही है दोस्तों। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की सर्वाधिक पुरुष साक्षरता, भारत की सर्वाधिक पुरुष साक्षरता केरल, सर्वाधिक पुरुष साक्षरता भी केरल और महिला साक्षरता भी केरल। 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक महिला साक्षरता कोटा, सर्वाधिक महिला साक्षरता कोटा। 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान का न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला और सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला डूंगरपुर, सेकंड लास्ट और सेकंड नंबर पे राजसमंद। 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला, न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या कोटा में है दोस्तों, क्योंकि यहाँ सर्वाधिक शहरी है, सर्वाधिक ग्रामीण डूंगरपुर में है। इस प्रश्न का उत्तर है कोटा। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में एससी का प्रतिशत, भारत में एससी का प्रतिशत है दोस्तों 16.6 प्रतिशत। एससी का कितना है? 16.6 प्रतिशत।
2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में संख्या में न्यूनतम एसटी वाला जिला, संख्या में न्यूनतम एसटी वाला जिला, जहां एससी ज्यादा है वहां पर एसटी कम है दोस्तों।
अब हमारे साथ जुड़ेंगे डॉक्टर योगेश आर्य।
अंतिम प्रश्न के बाद हम लोग बात करते हैं दोस्तों। अंतिम प्रश्न, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में अनुपात में सर्वाधिक एससी वाला जिला, सर्वाधिक एससी वाला जिला गंगानगर। सर्वाधिक एससी वाला जिला कौन सा है दोस्तों? गंगानगर। देखिए दोस्तों, हम लोगों ने जितने भी समय में mission काम कर रहा है बहुत शानदार ढंग से सभी लोग अपना काम कर रहे हैं। मैं आपको एक बहुत ही शानदार एक बात कहना चाहूँगा कि 25 तारीख की रात्रि को आप अच्छी नींद लीजिएगा दोस्तों। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप अच्छी नींद लें और इस कॉन्फिडेंस के साथ सोएं कि हम जितनी तैयारी कर सकते थे उतनी तैयारी हमने की है और हम निश्चित रूप से REET के एग्जाम को क्रैक कर लेंगे। इसी बात को सोचकर आप सोएं तो आप बिल्कुल उत्साहित होकर जब एग्जाम देने जाएंगे तो उस उत्साह में आप अच्छा काम करेंगे, बिल्कुल भी निराश नहीं होना। कोई व्यक्ति कोई सवाल पूछता है और उसका उत्तर ना आए तो भी हमें निराशा की जरूरत नहीं है दोस्तों। आप सभी को मेरी ओर से अग्रिम हार्दिक शुभकामनाएं, मंगल कामनाएं। नमस्कार दोस्तों। अब दोस्तों आपके सामने संस्कृत वाले सर योगेश जी सर बहुत ही शानदार ढंग से आपसे चर्चा करेंगे, जो आपसे हमेशा ही है।